मैं MAHENDRA KUMAR JAJORIYA, associate professor, भूगोल विभाग, कला महाविद्यालय अलवर। हमारा विषय है विश्व जनसंख्या का वितरण। वर्तमान में विश्व की जनसंख्या 700 करोड़ है, जिसका 75% से अधिक भाग विकासशील देशों में तथा शेष भाग विकसित राष्ट्रों में निवास करता है। जनसंख्या संदर्भ ब्यूरो वाशिंगटन द्वारा सन 2011 में प्रकाशित आंकड़ा शीट के अनुसार एशिया की जनसंख्या 421 करोड़, अफ्रीका की 105 करोड़, यूरोप की रूस सहित 74 करोड़, दक्षिणी अमेरिका की 39.6 करोड़, उत्तरी अमेरिका की 49.4 करोड़ तथा ओसेनिया की 3.7 करोड़ थी। ओसेनिया में ऑस्ट्रेलिया के अतिरिक्त न्यूजीलैंड तथा फिजी को सम्मिलित किया गया है। विश्व की जनसंख्या सन 2023 में 800 करोड़ होने का अनुमान है। संसार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला राष्ट्र चीन, जिसकी जनसंख्या सन 2011 में 134.6 करोड़ थी। इसके उपरांत क्रम से भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया तथा ब्राज़ील का क्रम है। विश्व जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि विकासशील एवं कम विकसित राष्ट्रों में रही है, जहां जनसंख्या एवं संसाधनों के मध्य का अनुपात निरंतर बिगड़ता जा रहा है। इस विषय पर रियो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे तथा जोहान्सबर्ग पृथ्वी सम्मेलन 2002 में अनेक रूपों में चर्चा हुई। निम्न तालिका के अंतर्गत जनसंख्या के अनुसार विश्व के बड़े देश 2001 एवं 2011 को दर्शाया गया है। जनसंख्या वितरण के स्थानिक दृष्टिकोण के अनुसार विश्व की 90% जनसंख्या उत्तरी गोलार्ध में तथा शेष 10% जनसंख्या दक्षिणी गोलार्ध में पाई जाती है, जिसका प्रमुख कारण स्थलीय वितरण तथा भौतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक कारक है। उच्चावच के अनुसार विश्व की 60% जनसंख्या 200 मीटर से कम ऊंचाई वाले भागों पर निवास करती है। स्थानिक वितरण के अनुसार 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य विश्व की 50% से अधिक जनसंख्या निवास करती है, जिसका मुख्य भाग एशिया में है, जबकि 40 डिग्री से 60 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के मध्य विश्व की 30% जनसंख्या निवास करती है, जिसका मुख्य भाग यूरोप में केंद्रित है। 60 डिग्री अक्षांशों के उत्तर में जलवायु विषमता के कारण मात्र विश्व की 1% जनसंख्या निवास करती है। दक्षिणी पूर्वी एशिया में अनुकूल जलवायु व उर्वरा मृदा के कारण जनसंख्या सघन पाई जाती है। चीन एवं भारत में नदी घाटियों में सघनता अधिक है। चीन की लगभग पैंसठ प्रतिशत जनसंख्या समुद्र तटीय व नदी घाटी क्षेत्रों में निवास करती है। अनेक स्थानों पर मरुस्थलीय दशाओं के उपरांत भी सिंचाई सुविधाओं के कारण जनसंख्या सघन है। इनमें मिस्र का नील नदी क्षेत्र व थार के रेगिस्तान का इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र प्रमुख है। इस प्रकार विविध प्रकार की विषमताओं के संदर्भ में विश्व को जनसंख्या वितरण की दृष्टि से निम्नलिखित भागों में व्यक्त किया जा सका है। नंबर एक, सघन जनसंख्या के प्रदेश। विश्व के पाँच प्रदेश ऐसे हैं जहाँ सघन जनसंख्या निवास करती है। यहाँ जनसंख्या घनत्व सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किमी से अधिक है। इन प्रदेशों में पूर्वी एशिया के चीन, जापान, दक्षिणी कोरिया, ताइवान व हांगकांग, दक्षिणी एशिया के भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश व नेपाल, संपूर्ण दक्षिणी पूर्वी एशिया, उत्तरी पश्चिमी यूरोप के ग्रेटे Great Britain, Germany, Holland, Belgium, Luxembourg, France, Ireland, Denmark, Spain व इटली तथा पूर्वी तथा उत्तरी अमेरिका के उत्तरी पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, दक्षिणी पूर्वी कनाडा आदि देश प्रमुख हैं। एशियाई समूह में विश्व की अट्ठावन प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। चीन में ह्वांगहो का मैदान, पूर्वी तट, हांगकांग, सिंगापुर तथा जावा ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ जनसंख्या घनत्व एक हज़ार व्यक्ति प्रति वर्ग किमी से भी अधिक है। उत्तरी पश्चिमी यूरोप में विश्व की सोलह प्रतिशत तथा आंग्ल अमेरिका के पूर्वी भाग में पाँच प्रतिशत जनसंख्या वितरित है। उत्तरी अमेरिका में सन सत्रह सौ उनासी की औद्योगिक क्रांति के उपरांत जनसंख्या तीव्रता से बढ़ी है। यहाँ यूरोपीय देशों के अधिकांश प्रवासी पूर्वी भागों में बस गए तथा यहाँ के मूल निवासी रेड इंडियन पश्चिम की ओर प्रवास कर गए। अधिकांश रेड इंडियंस प्रतिकूल सांस्कृतिक परिवेश, मानसिक आघातों तथा युद्धों के कारण विलुप्त हो गए हैं। सामान्य जनसंख्या के प्रदेश। ऐसे भौगोलिक प्रदेशों में पारिस्थितिकी जनसंख्या निवास के लिए सामान्य दशाएँ प्रदान करती हैं। यहाँ अनेक स्थानों पर प्रकृति के साथ अनुकूलन भी किया जाता है। एंडीज पर्वत पर प्रतिकूल <clears throat> भौतिक दशाओं के होते हुए भी तांबे की उपलब्धता के कारण चिली की चुकाई कामटा, कनाडा के यूरेनियम शहर में यूरेनियम के कारण तथा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में स्वर्ण के खनन के कारण सघन जनसंख्या पाई जाती है। इसी प्रकार आर्थिक कारणों से स्वीडन का गैलीवरा लौह अयस्क, कनाडा का यूकन, घाना व अलास्का का यूकन पोर्ट, साइबेरिया, सोना व तेल आदि क्षेत्रों में जनसंख्या बस गई है। इनके अतिरिक्त राजनीतिक कारणों से इथोपिया का आदिस अबाबा, युगांडा का कंपाला, इक्वेडोर का क्विटो, बोलिविया का लाप लापज आदि सघन बसे हैं। ये सभी समुद्र तल से 2000 मीटर से अधिक ऊंचाई पर स्थित हैं। लापाज विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर बसा शहर है, जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई 3640 मीटर है। निम्न तालिका के अंतर्गत जनसंख्या की दृष्टि से भविष्य में विश्व के बड़े देशों को दर्शाया गया है, प्रदर्शित है। नंबर तीन, विरल जनसंख्या के प्रदेश। ये प्रदेश विश्व के सत्तर प्रतिशत भूभाग पर स्थित हैं, जहां विश्व की मात्र पाँच प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। यहाँ जनसंख्या घनत्व दस व्यक्ति प्रति वर्ग किमी से भी कम है। इन क्षेत्रों में स्थिति उच्चावच एवं जलवायु की विषम परिस्थितियों के कारण जनसंख्या विरल पाई जाती है। उच्च अक्षांशों में हिमाच्छादन, मरुस्थलों में उष्णता रहती है। इस प्रकार विषुवत रेखीय क्षेत्रों में अति उष्ण एवं आर्द्रता के कारण मच्छर एवं टीसी मक्खियों का प्रकोप भी बहु प्रकोप भी मुख्य कारण है।